Hello friends, अब हम यहाँ पर plus 2 small friend addition करना सीखेंगे, सपोज अगर आप यहाँ पर करना चाहते हैं 0 plus 2, 0 plus 2 करने के लिए आप यहाँ पर lower beats से एक सार 2 beats को उठाकर उपर की तरफ move कर देंगे, means यहाँ पर आपका answer आजाएगा 2, इसी तरह अगर आप यहाँ पर करते हैं 1 plus 2, पहले हम अपनी beats को reset करते हैं, सपोज हम यहाँ पर करते हैं 1 plus 2, पहले हम यहाँ पर करेंगे 1, then 1 में 2 को plus करने के लिए हम नीचे से 2 beats को उठाकर उपर की तरफ move कर देंगे, तो यहाँ पर हमारा answer आजाएगा 3, इसी तरह अगर हम यहाँ पर करते हैं 2 plus 2, हम यहाँ पर अपनी beats को reset करते हैं, सपोज हम यहाँ पर करते हैं 2, then plus 2, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अब हमारा answer आगया 4, means अगर जब भी हमें करना हो 0 plus 2, या 2 plus 2, 1 plus 2, तो इस तरह की calculation जो है हम वो directly कर सकते हैं, आपने देखा कि हमने किस तरह answer directly beats को उपर की तरफ move किया, इन्हें calculate करने के लि थोड़ी से different हैं, like 3 plus 2, 4 plus 2, तो तब आप वहाँ पर small friend का use करेंगे, पहले हम यहाँ पर एक बर अपने beats को reset करते हैं, suppose हम यहाँ पर addition करना चाहते हैं 3 plus 2 का, जिसके लिए सबसे पहले आप यहाँ पर करेंगे 3, जिसके लिए आप नीचे से 3 beats को उठाकर उपर की तरफ move कर देंगे, यहाँ पर यहाँ आपका आगया 3, फिर हम यहाँ पर 3 में 2 को plus करना चाहते हैं, लेकिन अभी आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं, हमारे पास तो सिर्फ यहाँ पर एक ही beat है, बट हमें तो यहाँ पर 2 beats चाहिए 2 को plus करने के लिए, तो अब हम यहाँ पर small friend का use करेंगे, means अब आप यहाँ पर formula apply करेंगे, plus 5 minus 3 का, जैसे कि मैंने आपको पहले tutorial में बताया था कि 2 का small friend होता है 3, और हमें 3 में 2 को add करना है, और हमारे पास नीचे सिर्फ एक ही beat है, तो हम क्या करेंगे, कि 2 के small friend यानि कि 3 beats को नीचे move करेंगे, और उपर वली beat को नीचे लेकर आएंगे, तो हमारा answer बन जाएगा 5, क्योंकि जब भी हमें किसी भी value में 2 को plus करना होता है, तो तब हम यहाँ पर formula use करते हैं, plus 5 minus 3, तो plus 5 minus 3 करने के लिए, आप उपर से beat को नीचे की तरफ लेकर आएंगे, और नीचे से आप यहाँ पर 3 beats को एक साथ नीचे की तरफ move कर देंगे, जिसके लिए आप यहाँ पर index finger और thumb कर use करेंगे, तो आएए, अब हम यहाँ पर करते हैं, plus 5, जिसके लिए हम उपर से beat को उठाकर नीचे की तरफ लेकर आएंगे, then हम यहाँ से करेंगे minus 3, जिसके लिए हम lower beats को, means जो नीचे की हमारे पास 3 lower beats हैं, उन्हें हम एक साथ नीचे की तरफ move कर देंगे, means अभी जो हमने यहाँ पर कर दिया, minus 3, हमने यहाँ पर formula apply किया, plus 5, minus 3, और यहाँ पर हमारा answer आया, 5, जोसे कि आप जानते हैं, 3 plus 2 equals to 5, इसी तरह से अब हम यहाँ पर करना चाहते हैं, 4 plus 2, same आप formula apply करेंगे, 4 plus 2 के लिए भी, सबसे पहले तो हम यहाँ पर नीचे से 4 beats को उठाकर एक बार उपर की तरफ move करते हैं, this is 4, और 2 का small friend होता है 3, तो हम 2 को plus करने के लिए क्या करेंगे, कि उपर की beat को नीचे लेकर आएंगे, और नीचे की जो 4 beats अभी उपर हैं, उनमें से 3 beats को नीचे move कर देंगे, क्योंकि 2 का small friend 3 होता है, तो इसलिए हम 2 add करने के लिए 3 beats को, यानि कि 2 के small friends को नीचे कर देंगे, और 4 में 2 को plus करने के लिए, हम फिर से यहाँ पर formula apply करते हैं, plus 5 minus 3 का, plus 5 minus 3, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमारे पास answer क्या आया, 6, बस आप यहाँ पर हमेशा इसी बात का ध्यान तरव मूव करेंगे, थेंक यू!